हेलो दोस्तों, नमस्कार। दोस्तों, आज एक ऐसी कंपनी को लेकर आया हूँ जो कि एक स्मॉल कैप की कंपनी है और इसके जो सभी एंट्री पॉइंट हैं या फिर जो कभी सभी पैरामीटर होते हैं वो एंट्री के लिए फिट बैठ रहे हैं, इसलिए मैं इस कंपनी को लेकर आया हूँ। तो दोस्तों, यहाँ पे आप देख पाओगे कि मैं जिस कंपनी के बारे में बात कर रहा हूँ वो कंपनी क्रैंक सॉल्ट मैन्युफैक्चरिंग करती है। यहाँ पे आप देख पाओगे और आप वीडियो को पॉज करके भी इसके बारे में जान सकते हैं। दोस्तों, अब हम चलते हैं कंपनी के यहाँ लाने का मकसद मेरा ये नहीं था, मेरा मकसद ये था कि मैं आपको इनके मैनेजमेंट से मिलवा सकूं। ये है कंपनी के विकास होने की कुछ कहानी, यहाँ पे आप देख पाओगे। अब हम चलते हैं, यहाँ पे आप देखोगे कि ये किस तरह के प्रोडक्ट का निर्माण करते हैं, यहाँ पे आप देख सकते हो आराम से। अब हम चलते हैं इनके लीडर से, यानी कंपनी के जो डायरेक्टर हैं, मैनेजमेंट हैं, उनसे मिलने चलते हैं। देखिए, जसपाल सिंह चंडोक ये मैनेजिंग डायरेक्टर हैं इस कंपनी के, और त्रिमान सिंह चंडोक ये एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं, साथ में जयकारा सिंह चंडोक ये मार्केटिंग डायरेक्टर हैं। दोस्तों, अगर हम बात कर लें कि कंपनी क्या काम करती है तो इसके बारे में भी देख लेते हैं कि कंपनी क्या काम करती है। यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि कंपनी जिस भी फील्ड में काम करती है, यहाँ पे आप पाएंगे कि कंपनी का जो प्रोडक्ट रेंज है वो क्या है। डिफेंस में भी कंपनी है, ई मोबिलिटी में भी है। तो अब हम देखने, देखना चाहते हैं कि कंपनी का जो प्रोडक्ट रेंज है वो क्या है। यहाँ पे आप देख पाओगे आराम से कि कंपनी किस तरह के काम करती है। यहाँ पे चलते हुए चलचित्र में आप देख सकते हो कि कंपनी रेलवे से भी जुड़ी हुई है, डिफेंस से भी जुड़ी हुई है और न्यू एनर्जी से भी जुड़ी हुई है और साथ-साथ में इंडस्ट्री से भी जुड़ी हुई है। दोस्तों, मैं आपको एक बात और भी बता दूं कि कंपनी जो है कि नया एनर्जी नाम से एक अपना एक अलग डिवीज़न ही बना रही है और डिवीज़न चला रही है, बना रही, बना हुआ है। Battery division, ecosystem building, energy storage, जो अभी फ़िलहाल में जो फ्यूचरिस्टिक जो काम है वो नया एनर्जी डिवीज़न में कंपनी कर रही है। यहाँ पे आप देख पाओगे रिसाइकलिंग डिवीज़न, इस तरह के काम ये कंपनी कर रही है। दोस्तों, अब हम चलते हैं कंपनी कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन पे और वो चीज़ हमें यहाँ मिलेगी। दोस्तों, यहाँ पे आप देख पाओगे कि कंपनी का जो रेवेन्यू है उसका जियोग्राफिकल स्प्लिट क्या है। कंपनी जो है कि बाहरी देशों से निन्यानवे परसेंट तक का रेवेन्यू जनरेट करती है, यानी भारत पे इनकी निर्भरता जो है कि कम है। दोस्तों, क्रैंक शाफ्ट आप यहाँ पे देखोगे कि तीन लाख पर ईयर के हिसाब से ये कंपनी मैन्युफैक्चरिंग करती है और फोर्जिंग पाँच हज़ार टन पर मंथ। दोस्तों, आपको अगर पता नहीं होगा कि क्रैंक शाफ्ट क्या होता है तो आप गूगल कर लेना, आपको ये चीज़ें मिल जाएगी आराम से, फिर आप समझ पाओगे।
दोस्तों, अगर हम बात कर लें कि कंपनी कहाँ कहाँ सेवा देती है तो यहाँ पे भी लिखा है कंपनी जो है कि automotive, off road, on road, various vehicle, high performance application, industrial heavy duty, oil and gas, marine, defence, railway आदि में ये कंपनी काम करती है। जैसा कि मैंने बताया, न्यू एनर्जी नाम से नाम के सेगमेंट से भी ये कंपनी अब काम कर रही है। दोस्तों, ये कंपनी अपना सब्सिडरी में भी पैसे लगाई है, यहाँ पे आप देख सकते हो। और साथ में कंपनी ने मैंने मैं इस कंपनी को क्यों लेकर आया, क्योंकि ये प्रेफरेंशियल अलॉटमेंट कर रही है, इसलिए ये कंपनी चर्चा में आई है, ये बात आप ध्यान रखना। दोस्तों, अब हम चलते हैं इसके कुछ बेसिक चीज़ों पे, जैसे कि पीएनएल पे। चूँकि कंपनी अच्छी है तो इसे हमें देखना भी काफ़ी ज़रूरी हो जाता है। जैसे कि सेल्स, कंपनी की सेल्स कितनी है दोस्तों, 142 करोड़ की सेल्स थी 21 में, फिलहाल में अब 327 करोड़ की है, यानी एक अच्छा खासा जंप देखने को मिल रहा है। और हम नेट प्रॉफिट में बात कर लें तो नेट प्रॉफिट में भी अच्छी खासी बढ़त हमें देखने को मिल रही है। दोस्तों, एक बात और आप ध्यान रखना कि कंपनी के पास अदर इनकम है। यहाँ पे आप देख पाओगे कि 5 8 13 कंपनी के पास अदर इनकम भी शामिल है, यानी मोन मेन सोर्स से अगर हम इनकम को घटा दें तो कितनी बचेगी, आप यहाँ पे कैलकुलेट जरूर करना और फिर बाद में आप यहाँ पे देख पाओगे। दोस्तों, कंपनी 5 वर्षों से 26% सी ए जी आर के हिसाब से रिटर्न भी बना के दे रही है। लेकिन बोरोइंग की बात कर ले, कंपनी के पास कितनी बोरोइंग है, तो यहाँ पे आप देख पाओगे कि कंपनी के पास जो है कि 52 करोड़ की बोरोइंग है और जो रिजर्व है कंपनी के पास 114 करोड़ का है, यानी कंपनी ऑलमोस्ट डेट फ्री है, यहाँ पे आप देख सकते हो। अब हम चलते हैं कंपनी के शेयर होल्डिंग पैटर्न पर। उससे पहले कैश फ्लो की बात करते हैं। कैश फ्लो माइनस में दिख रहा है थोड़ा सा, लेकिन प्रमोटर होल्डिंग पैटर्न में हम ईयरली प्रमोटर होल्डिंग पैटर्न लगा लिए हैं। आप देखिए कि मार्च 17 में 56% की होल्डिंग हुआ करती थी और 19 के बाद, सॉरी 20 के बाद इन्होंने अपनी होल्डिंग को एकाएक इंक्रीज कर लिया और होल्डिंग को बना बढ़ाकर जो है कि 69% तक ले गए, 70% तक। और अभी फ़िलहाल में इनके पास जो होल्डिंग है 57% की है। दोस्तों, मज़े की बात यह है कि मार्च 21 से इसमें एफ आई आई भी आ गए हैं और अगर हम बात कर लें कि हमारे और आप जैसे लोग 35% हैं, लेकिन इसमें एक और बड़ी बात है कि इसमें बिग एच एन आई भी खरीदारी कर रहे हैं, वो बात भी मैं आपको बताने वाला हूँ। दोस्तों, जून 23 में इकोटेक जनरल ट्रेडिंग ने 14 लाख शेयर इस कंपनी के बाय किए हैं पंद्रह करोड़ के, पंद्रह करोड़ में एक सौ नौ रुपये के भाव पर। और साथ में अप्रैल 23 में डिस्कवरी बिल्डकॉन ने भी इस कंपनी के साढ़े पाँच करोड़ के शेयर बाय किए हैं। दोस्तों, ड्रीम अचीवर कंसल्टेंसी ने भी इसके साढ़े पाँच लाख यानी पाँच करोड़ के शेयर बाई किए हैं। और साथ में आपको जैसा कि मैं बताया कि ये कंपनी प्रेफरेंशियल अलॉटमेंट भी कर रही है। यहाँ पे भी एच एन आई के नाम आपको दिखेंगे, यहाँ पे आप देख पाओगे, एक मिनट माफ़ करना, यहाँ पे आप देख पाओगे कि जो बड़े निवेशक हैं जैसे कि बंगाल फाइनेंस, साथ में हो गया आपका आशीष रमेश चंद्र कचौलिया, ए भी इस, इस स्टॉक में 2.16% की होल्डिंग के साथ हैं। और साथ में अगर हम बात कर लें कि ध्रुवी निमेश जोशी भी 1.80% के साथ हैं। और अगर हम बात कर लें तो हितेश कावा भी हैं 1% की होल्डिंग के साथ और सेम इन्वेस्टमेंट। और फिर उसके बाद जो है कि रेशमी निमेश जोशी भी इस कंपनी में यहाँ पे आप देख पाओगे कि हैं। और उसी के साथ नटवर लाल भाई भी हैं यहाँ पे, और राठौड़ मैनेजमेंट कंसल्टेंसी भी इस कंपनी में हिस्सेदारी ली हुई है। तो कुल मिला जुला कर कहें तो 10% की होल्डिंग एच एन आई के कब्जे में है और एफ I I के पास आठ परसेंट, सत्तावन परसेंट की होल्डिंग प्रमोटर के पास। तो कुल मिला जुला कर कहें तो सेफ हाथ में कंपनी का मेजोरिटी शेयर है। तो दोस्तों ये रहा कंपनी के बारे में कुछ न्यूज़, कुछ जानकारियाँ। जैसा कि मैंने बताया इसमें हाल ही में लोगों ने खरीदारी भी की है और कंपनी का परफॉर्मेंस अगर हम देखें ओवरऑल तो ठीक है। अब हम पी की बात कर लेते हैं, लेकिन इससे पहले यहाँ पे मैंने आपसे कुछ चर्चा नहीं की। जैसे कि स्टॉक का पी 42 है, थोड़ा सा ज़्यादा लग रहा है, लेकिन मार्केट कैप 2000 करोड़ का है। फिलहाल में दो सौ सात रुपये के प्राइस पे ट्रेड कर रही है। बुक वैल्यू जो है कि तेईस रुपये और इंट्रिंसिक वैल्यू यहाँ पे आप देखोगे कि एक सौ एक रुपये है। आर ओ ई और आर ओ सी ज़बरदस्त दिखाई पड़ रहा है। और डेट टू इक्विटी मैंने कहा कि मैनेजेबल है, फेस वैल्यू दस है। यहाँ पे आप देख पाओगे कोई भी डिविडेंट भी आपको ये पे नहीं करती। कंपनी के पास कैश इक्विवेलेंट एट करोड़ के लगभग है और इंडस्ट्री का पी थर्टी फाइव जैसा कि मैंने आपको बता दिया है। तो दोस्तों ये कुछ बेसिक चीज़ें हैं। अब हम चलते हैं इसके पी पे कि कंपनी का पी जो है कि किस हिसाब से है और आपको किस पी पे निवेश करना चाहिए। तो अब हम आ गए हैं कंपनी के पी पे। आप देख पाओगे कि कंपनी का पी बहुत ज़्यादा हाई पे नहीं है, अभी फ़िलहाल में थर्टी फाइव पे है, लेकिन मीडियन पी अगर हम कहें पाँच सालों का तो मीडियन पी निकल के आ रहा है ट्वेंटी फोर पॉइंट नाइन। हम मैक्सिमम पे लगा लेते हैं तब भी आपको ट्वेंटी फोर पॉइंट नाइन यानी कंपनी इसी समय लिस्ट हुई थी, यहाँ पे आप देख पाओगे। तो दोस्तों ये रहा इस कंपनी से रिलेटेड कुछ चीज़ें। यहाँ पे एफ I I भी हैं, डी I I भी हैं और साथ में प्रमोटर की एक अच्छी खासी होल्डिंग भी है, तो आप स्टॉक पे जाके भरोसा कर सकते हो। और एक बात और मैं आपको बता दूं, अगर आप यहाँ तक आ गए हो तो वीडियो को ज़रूर लाइक करना और साथ में शेयर भी करना। तो दोस्तों ये रहा वीडियो, उम्मीद है वीडियो पसंद आई होगी। धन्यवाद।